हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल सही होंगे। मैं राहुल कुमार स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर इग्नू के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इग्नू में जो दिसंबर 2022 का एग्जाम हुआ था उसके रिजल्ट 10 फरवरी के बाद अब तक अपडेट नहीं हुए हैं और यह कब तक ऐसा होगा, कब तक न्यू अपडेट हमारे सामने आएगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को बेसब्री से अपने रिजल्ट का इंतजार है। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे कि क्या कारण है कि अब तक 10 फरवरी के बाद दोबारा से इग्नू ने रिजल्ट को अपडेट नहीं किया है और आगे कब अपडेट करेगा। तो इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे कि जून 2023 का जो एग्जाम है उसके लिए एग्जाम फॉर्म कब रिलीज़ किया जाएगा, इसका नोटिफिकेशन कब तक आ जाएगा, कब आप जो भी स्टूडेंट जून 2023 में एग्जाम देना चाहते हैं वे कब तक अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं, कब तक एग्जाम फॉर्म भरने का डेट आएगा, इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा ताकि इग्नू से संबंधित जब भी मैं कोई भी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो बनाऊं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए बात करते हैं जो इग्नू का रिजल्ट है वह 10 फरवरी के बाद अपडेट नहीं किया गया है। तो सिंपल हम रिजल्ट के सेक्शन पर चलते हैं और देखते हैं कि अभी लेटेस्ट में क्या अपडेट हमें यहाँ देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ देखें तो टर्म एंड के लिंक पे जाएंगे, यहाँ हमें दिसंबर 2022 का रिजल्ट चेक करना है। सिंपल हम दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट पे जाएंगे, जो लिंक दिया गया उस पर क्लिक करेंगे। आगे देख सकते हैं इस प्रकार से आपका नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ देख सकते हैं term and December 2022 exam result status जो शो कर रहा है वह 10 फरवरी 2023 शो कर रहा है, यानी कि लास्ट अपडेट 10 फरवरी को हुआ था। और आपको बता दूं जो इसका लास्ट अपडेट 10 फरवरी को हुआ था और अब जो आगे अपडेट होने के जो चांस हैं वह आपको 22 फरवरी, 22 फरवरी तक यह दोबारा से अपडेट होगा। 10 फरवरी की डेट में भी बहुत से स्टूडेंट के जो रिजल्ट हैं वह पब्लिश कर दिए गए थे, अपडेट कर दिए गए थे। वैसे एक स्टूडेंट, स्टूडेंट हैं जिनका मेरे पास इनरोलमेंट, इनरोलमेंट नंबर है, तो सिंपल उनका हम चेक करते हैं क्योंकि इनका भी जो है सो रिजल्ट पहले नहीं आया था। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम डालते हैं इनका इनरोलमेंट नंबर और देखते हैं कि क्या रिजल्ट शो करता है। तो हमने इनका इनरोलमेंट नंबर डाला, आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका एक सब्जेक्ट का रिजल्ट शो कर रहा है। इनका एक रिजल्ट का नंबर इसलिए शो कर रहा है क्योंकि इन्होंने एक सब्जेक्ट का ही एग्जाम दिया था। ये इससे पहले इस सब्जेक्ट में फेल हो गए थे। अगर आपने पहले वाला वीडियो देखा होगा तो इसी स्टूडेंट का मैंने इनरोलमेंट नंबर डाला था जिसमें ये B P C S one eighty four में फेल हो गए थे। दोबारा से इन्होंने एग्जाम दिया है और एग्जाम दे करके इस बार ये पास हो चुके हैं, तो इनका नंबर अपडेट हो गया है। तो देख सकते हैं 50 में 18 नंबर दिए गए हैं और मुझे लगता है ये B P C S one eighty four बहुत ही गंदा सब्जेक्ट है। अगर आप भी आगे भविष्य में इस तरह के सब्जेक्ट अगर चुनने हो तो B P C S one eighty four, B P C S one eighty seven जैसे सब्जेक्ट बिल्कुल ना चुने। मेरा खुद का एक्सपीरियंस कहता है कि यह जो सब्जेक्ट है और इसमें आप कितना भी लिख लें, क्योंकि जिस स्टूडेंट ने इसका एग्जाम दिया है उसने बताया कि वे सभी सब्जेक्ट से ज़्यादा इस सब्जेक्ट को पढ़ा था और सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से इसी सब्जेक्ट के एग्ज़ाम उसने दिए थे।
फिर भी सबसे कम इसी सब्जेक्ट में इसे नंबर मिला है। तो उनके एक्सपीरियंस के आधार पे और जो मेरा अनुभव कहता है कि B P C S one eighty four, B P C S one eighty seven जो सब्जेक्ट हैं, यह काफ़ी बेकार सब्जेक्ट हैं। कभी भी अगर इन्हें चुनना हो तो मैं आपको सजेशन यही करूँगा, सजेस्ट यही करूँगा कि यह सब्जेक्ट बिल्कुल ना चुने। इसमें आप कितना भी लिख लें नंबर आपको नहीं मिलता है। जो भी इसके कॉपी चेक करते हैं वे दूसरे ग्रह के प्राणी हैं और वे नंबर नहीं देते। तो यह ध्यान रखिएगा, इस सब्जेक्ट को कभी भूल से भी ना चुने। चलिए अब बात करते हैं कि जून 2023 में जो स्टूडेंट एग्जाम देने वाले हैं उनका जो exam form का नोटिफिकेशन है वह कब तक आएगा, वे कब तक अपना exam form भर पाएंगे। तो चलिए चलते हैं, सिंपल बैक होते हैं। और यहाँ आप समझ गए हैं कि इसका जो रिजल्ट है दिसंबर 2022 का रिजल्ट जो है, एग्जाम का जो रिजल्ट है वह 22 फरवरी को अपडेट होगा। इसलिए अपने रिजल्ट को बार बार चेक करते रहें। और बार बार चेक करने का मतलब यह होता है कि एक महीने के भीतर अगर आप मान लीजिए फेल हो गए, नंबर कम आया, तो रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई आपके रिजल्ट आने के एक महीने के भीतर करना होता है। इसलिए अपने रिजल्ट को चेक करते रहें ताकि आपके साथ अगर ऐसी परेशानी आए, ऐसी दिक्कतें आए, तो आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो, क्योंकि मात्र 30 दिन के भीतर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं जब भी आपका एग्जाम का रिजल्ट आता है उसके 30 दिन के भीतर। यह ध्यान रखिएगा, इसलिए अपने रिजल्ट को चेक करते रहें। तो चलिए सिंपल चलते हैं और देखते हैं कि जून 2023 एग्जाम के लिए exam form आप कब तक भर पाएंगे। तो देखिए, जब भी आपका एग्जाम होता है, जैसे जून 2023 में आपका एग्जाम होगा, तो एक महीने पहले, एक महीने पहले आपका exam form का नोटिफिकेशन जारी हो जाता है, आप exam form भर सकते हैं और आपको इसके लिए 25 से 30 दिन का समय मिलता है। तो अगर जून में आपका एग्जाम होना है, जून में अगर आपका एग्जाम होना है तो मई के आसपास, मई के स्टार्टिंग में, मई के स्टार्टिंग में आपको exam form फिलअप होना आरंभ हो जाएगा और अपने exam form को फिलअप करके आप जून 2023 एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और एग्जाम में बैठ जाएंगे, बैठ सकते हैं। साथ ही अगर आप जून 2023 का एग्जाम देना चाहते हैं तो अपने असाइनमेंट को अवश्य तैयार करके समय सीमा पर आ, समय से अपने असाइनमेंट को जमा कर दें ताकि एग्जाम देने में आपको किसी प्रकार की परेशानी ना आए और एग्जाम के समय आप असाइनमेंट तैयार करने के लिए ना बैठे। अगर ऐसा होता है तो आप असाइनमेंट तैयार करेंगे या अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे, इस दोनों में काफ़ी दिक्कतें आती है और एग्जाम के लिए आप अच्छे से तैयारी नहीं कर पाएंगे। इस स्थिति में क्या होगा, फेल होने या नंबर कम आने की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। इसलिए अपने असाइनमेंट को पहले ही लिख कर अपने स्टडी सेंटर पर जाकर जमा कर दे। असाइनमेंट जो है अब जमा हो रहे हैं, ठीक है। 31 मार्च लास्ट डेट होता है जो कि बार बार एक्सटेंड होगा, आगे तक एक्सटेंड होगा, एग्जाम के बीच तक आप असाइनमेंट जमा कर सकते हैं। पर मैं आपको यही कहूँगा कि आप मार्च में ही अपने असाइनमेंट को लिख कर जमा कर दें ताकि एग्जाम में जब एग्जाम आपका नज़दीक हो तो आप पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान दें, असाइनमेंट का टेंशन आपके पास ना हो। तो चलिए ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।